हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 10 January 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी टेलीग्राम पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ कवर करी गई है एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, वो है एयर पोल्यूशन को लेकर। देश की ज़्यादातर सिटी जो है वो जो टारगेट सेट किया गया था कि हमें एयर पोल्यूशन को कम करना है, उस टारगेट से अभी बहुत दूर नज़र आ रही है। इस तरह की एक स्टडी जो है वो करेगी। इसके अलावा अगर आप एयर पोल्यूशन में देखेंगे तो दो सेक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, एक होता है कंस्ट्रक्शन सेक्टर, एक है ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर। और इनमें एयर पोल्यूटेंट जो दो इम्पोर्टेंट है, एक पी एम टेन है और एक पी एम टू पॉइंट फाइव है। पी एम टू पॉइंट फाइव मतलब धूल के वो छोटे-छोटे कण जो ढाई माइक्रोन तक के होते हैं, ये सबसे खतरनाक एयर पोल्यूटेंट होते हैं क्योंकि ये डायरेक्टली एक तरीके से ब्रीथिंग सिस्टम को इम्पैक्ट करते हैं। तो यहाँ पर ये बताया गया कि जो एनुअल एवरेज था 2019 से 2023 तक वो अभी भी एक हायर बना हुआ है और 40 माइक्रोग्राम पर क्यूबिक मीटर का जो एक्सेप्टेम, एक्सेप्टेबल लेवल होता है कि भाई इतने तक अगर पी एम टू पॉइंट फाइव है तो ये नॉमिनल माना जाता है, लेकिन अगर इससे ज़्यादा हो तो वो एक सीरियस कैटेगरी के अंदर आता है। यहाँ पर ये रैंक दिए गए हैं कि 1 2 3 4 5 करके। अ, 2019 में इस तरह का परफॉर्मेंस था, 2023 में, अ, इस तरह का परफॉर्मेंस है। हालांकि जो, अ, इसमें अगर हम कह सकते हैं कि एयर पोल्यूटेंट में पी एम टू पॉइंट फाइव का रोल थोड़ा कम ज़रूर हुआ है, बट इसका मतलब ये नहीं कि, अ, अभी भी ये, अ, सीरियस एयर पोल्यूशन, अ, कैटेगरी में नहीं आता। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एम्बिशियस अटैम्प्ट था कि हम लोग एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करेंगे देश की पोल्यूटेड सिटीज़ में, वो सजेस्ट करता है कि अभी भी हम उस टारगेट को अचीव करने में, अ, बहुत दूर है या सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। 49 सिटी जो पर्टिकुलर, अ, पर्टिकुलेट मैटर यानी धूल के छोटे-छोटे कण जो खासकर 2.5 वाले, ये, अ, इंडिकेट ज़रूर कर रहा है कि हमने, अ, डेफिनेटली 5 साल में एक डिक्लाइन ज़रूर हुआ है। और, अ, ज़्यादातर जो डेंजरस ग्रेड के पोल्यूटेंट हैं वो केवल कुछ ही सिटीज़ में ये टारगेट अचीव कर पाए हैं। लेकिन यहाँ पर ये बताया गया, ये जो रिपोर्ट है वो analysis of respire living science and climate trend की, इसके अकॉर्डिंग, अ, एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था छियानवे सौ इकतीस करोड़ रुपए का, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, जिसका टारगेट था कि 2026 तक 40% हम लोग जो कंसंट्रेशन है वो कम करेंगे, अ, पी एम टू पॉइंट फाइव का। एक सौ इकतीस सिटीज़ में। इसमें 20 से 40 परसेंट पहले 2024 तक ही टारगेट रखा गया था, बाद में इसको शिफ्ट किया गया 2026 तक। यहाँ पर डेडलाइन की अगर हम बात करें, अभी भी समय है तीन साल का, लेकिन भारत की बड़ी से बड़ी सिटीज़ में बहुत ही मार्जिनल डिक्लाइन देखने को मिला है। कुछ सिटीज़ के अंदर इवन इंक्रीज भी हुआ है। तो पीएम 2.5 लेवल जैसे नवी मुंबई के अंदर कुछ डिक्लाइन हुआ। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर अगर हम दूसरे सेक्टर्स की बात करें तो दूसरे एरिया में या तो बहुत ही कम इंक्रीज डिक्रीज हुआ है या इंक्रीज ही हुआ है। इसके अलावा क्वालिटी मॉनिटर एक इम्पोर्टेंट सिग्निफिकेंट है। अगर आप किसी भी सिटी के एयर पोल्यूटेंट या उसके एयर पोल्यूशन कंसंट्रेशन को ऑब्जर्व करते हैं तो ये ज़रूरी है कि हम लोग एम्बिएंट एयर क्वालिटी मॉनिटर करें। अलग अलग जो एयर पोल्यूटेंट होते हैं उसका लेवल किस तरीके से, उसके बेसिस पर जो एयर क्वालिटी को मॉनिटर किया जाता है और उसके लिए डिवाइसेस सेट किए जाते हैं। जैसे दिल्ली मुंबई के अंदर स्टेशंस हैं, इसी तरीके से बानवे सिटी में से केवल चार के पास प्रॉपर जो है वो दस से ज़्यादा स्टेशंस हैं। वाराणसी में जैसे 2019 तक केवल एक स्टेशन होता था, बाद में चार तक हुआ, जो 24 आवर जो है वो ऑपरेशन होते हैं। यानी 24 hour operational air quality monitoring वाले स्टेशन होने चाहिए, जो इंफ्रास्ट्रक्चरल एक तरीके से इन्वेस्टमेंट भी आप कह सकते हैं। इसके अलावा सिटीज़ का एक्शन होना चाहिए कि वो अपनी एयर क्वालिटी को इम्प्रूवमेंट करें, वो अभी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम की अगर हम बात करते हैं तो उसमें डेफिनेटली प्रोग्रेस तो इंडिकेट हुई है। टॉप लेवल की जो पॉल्यूटेंट सिटीज़ है उसमें आ, कमी आई है, कुछ में इंक्रीज़ हुआ है, लेकिन जो टारगेट है कि भाई हम एयर पॉल्यूटेंट को खासकर पी एम टू पॉइंट फाइव को फोर्टी माइक्रोग्राम तक हम लेकर आएँ, उस तरह का टारगेट अभी भी अचीव करने में हम लोग इतना सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। क्योंकि अगर फोर्टी से ज़्यादा होता है, जैसे अगर आप इन सिटीज़ में देखेंगे कई जगह एट्टी है, कई जगह नाइन्टी, कई जगह हंड्रेड है, तो वो टारगेट अचीव नहीं हो पाता। तो ये एक बड़ा सवाल है। इसके बाद पेज नंबर टू पर दो छोटे छोटे न्यूज़ है। तमिलनाडु में चार एमपी और आठ एमएलए के इलेक्शन को एक तरीके से ये डिक्लेयर करना कि ये नल एंड वॉइड है, यानी वो इलेक्टेड लोग सही नहीं है, तो उसको लेकर हाई कोर्ट ने रिफ्यूज़ किया। क्यों रिफ्यूज़ किया है? देखो, भारत के अंदर एक इम्पोर्टेंट शेड्यूल है एंटी डिफेक्शन लॉ करके, या anti defection schedule, schedule number ten. इसके अंदर कोई अगर व्यक्ति एक पॉलिटिकल पार्टी के सिंबल पर इलेक्शन लड़ता है, फिर एक तरीके से दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में चला जाता है, तो उसकी मेंबरशिप रद्द हो सकती है, या आ, उनके एक तरीके से जो एक डायरेक्शन देते हैं, पार्टी के लीडर होते हैं, उनको फॉलो नहीं करते, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी इनकी मेंबरशिप जो है वो रद्द होती है। एंटी डिफेक्शन लॉ लागू होते हैं। तो यहाँ पर हाई कोर्ट ने कहा है कि भाई जब इस तरह का केस आता है ना तो आप इसको रिट जुडिक्शंस के अंदर डिसाइड नहीं कर सकते। रिट जुडिक्शन क्या होता है, एक पीआईएल दर, दर्ज कर दी गई जिसमें ये इंडिकेट किया गया कि फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन, तो ये फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन नहीं है, ये एंटी डिफेक्शन लॉ का वायलेशन। और इसके अंदर जो स्पीकर है उनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी व्यक्ति में, चाहे वो असेंबली में अगर हम बात करें तो एम एल ए के कॉन्टेक्स्ट में, और स्पीकर के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो वो आता है जो सेंट्रल या लोकसभा के स्पीकर होते हैं, अगर ये लोकसभा के एमपी हैं, और राज्यसभा के कॉन्टेक्स्ट में राज्यसभा के स्पीकर। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इसमें कोई स्पेसिफिक ऐसी न्यूज़ नहीं है, ये एक बेसिक है कि भाई आ, किस तरीके से हम लोग आ, जब हम ये इशू पढ़ते हैं कि कोई व्यक्ति एंटी डिफेक्शन लॉ को फॉलो नहीं कर रहा है या उसका वायलेशन किया है तो कौन डिसाइड करेगा। तो हाई कोर्ट ने एक तरीके से इसको मना किया कि रिट जुडिक्शंस के थ्रू आप इसको लागू नहीं करवा सकते। इसके बाद यहाँ पर हमने पढ़ा कि वेस्ट बंगाल के अंदर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की टीम गई, उन पर अटैक हुआ, तो एक रिपोर्ट मांगी गई है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा कि इस तरह के अटैक्स के बारे में आप डिटेल से बताइए कि आप इस तरह के अटैक से क्या प्रूव करना चाहते थे और क्या कोई भी सेंट्रल एजेंसी अगर जाएगी स्टेट के अंदर फंक्शन करने और अटैक होते हैं तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट्स की भी होती है लॉ एंड ऑर्डर के पर्सपेक्टिव से भी। इसके बाद पेज नंबर चार पे अगर हम बात करें, भारत और यूके के DEFENCE मिनिस्टर ने आ, कुछ DEFENCE एग्रीमेंट किए हैं तो उसके बारे में पढ़ेंगे। इंडिया एंड यूके ने DEFENCE डील करी है और ये हिस्टोरिकल विजिट थी भारत के DEFENCE मिनिस्टर के द्वारा। लगभग 22 साल के बाद पहली बार DEFENCE मिनिस्टर हमारे जो है वो यूके के अंदर गए। इसके अंदर लेटर ऑफ अरेंजमेंट जो DEFENCE कोलैबोरेशन से रिलेटेड है, खासकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इसको लेकर ये एग्रीमेंट हुआ। इसके अंदर अगर हम बात करें तो 2002 के बाद ये पहली विजिट है, इससे पहले जॉर्ज फर्नांडिस गए थे। इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन पर काफ़ी फोकस किया गया है कि एक एक्सीलेंट मीटिंग हुई जो DEFENCE मिनिस्टर है यूके के ग्रांट शेप्स के साथ, और full range of India UK defence को रिव्यू किया गया, फ्रूटफुल डिस्कशन हुआ। इसके अंदर DEFENCE cooperation, security, DEFENCE industrial cooperation, इन सबको प्रमोट करने को लेकर दोनों कंट्री ने डिस्कस किया। दोनों कंट्री ने, दोनों मिनिस्टर ने बेसिकली डिस्कस किया कि DEFENCE में हम लोग सिक्योरिटी कोऑपरेशन और जो खासकर मैटर आते हैं इंडस्ट्रियल कोलैबोरेशन को लेकर, उसको कैसे प्रमोट करेंगे, कैसे एनहेंस करेंगे। इसके बाद जब ये वर्ड यूज होता है शेयर्ड गोल, यानी भाई टारगेट दोनों का सेम है। टारगेट क्या है, एक तो रिलेशनशिप जो है वो एक तरीके से ट्रांसैक्शनल है और दोनों कंट्री नेचुरल पार्टनर है, है ना। इसके अलावा बहुत ज़्यादा कॉमन हमारे बीच है, बहुत ज़्यादा शेयर्ड गोल्स है और इसके अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर जो एग्रीमेंट है, जैसे भारत की डीआरडीओ और यूके की DEFENCE science and technology laboratory इनके बीच में एग्रीमेंट हुआ। ये डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करते हैं कि ये एक इम्प्यूट्स की तरह है, एक पॉजिटिव सिंबल्स की तरह है पीपल टू पीपल एक्सचेंज में, खासकर यूथ के अंदर, खासकर बड़े एरिया में डिफेंस रिसर्च कोलैबोरेशन के मामले में दोनों कंट्रीज़ में। तो इसके अलावा वहाँ पर कुछ और आ, उन्होंने एक्टिविटीज़ के अंदर भी पार्टिसिपेट किया। मेनली अगर हम बात करें इस डिफेंस विजिट के थ्रू दोनों कंट्रीज़ रिसर्च में कोलैबोरेशन करेगी अपना एक तरीके से एक एजेंसी यू यूके की होगी और एक जो है भारत की डीआरडी होगी। तो ये दोनों एजेंसीज के बीच में रिसर्च को लेकर भी एक एग्रीमेंट जो है वो हुए हैं। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट पेज पे कुछ न्यूज़ अगर होगी तो डेफिनेटली हम उसको पढ़ेंगे, अदरवाइज़ कोई स्पेसिफिक न्यूज़ जो है वो आपको नज़र नहीं आएगी। पेज नंबर छः पे बात करते हैं। पेज नंबर छः पे अभी वाइब्रेंट गुजरात करके एक समिट हो रही है, ये गुजरात के अंदर हो रही है। जैसे अभी तमिलनाडु के अंदर तमिलनाडु इन्वेस्टर समिट हुई, तो ये समिट गुजरात वाली थोड़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है। रीज़न क्या है कि कुछ कंट्रीज़ के हेड या प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर जो है इस विजिट के अंदर आने वाले हैं। एक तो चेक रिपब्लिक के, क्योंकि चेक रिपब्लिक जो है वो एक तरीके से पार्टनर है इसके अंदर, वो इम्पोर्टेंट है। हालांकि उनके बारे में भी डिस्कस नहीं है, लेकिन वो इम्पोर्टेंट होगा। यहाँ पर आप फोटोग्राफ देखेंगे, ये यूएई के प्रेसिडेंट है मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, ये भारत में आए हैं। और इसके बाद फरवरी के अंदर एक इम्पोर्टेंट मीटिंग होगी, भारत के प्राइम मिनिस्टर जाएंगे दुबई में और यूएई के अंदर बेसिकली एक बड़ा प्रोग्राम वहाँ पर होगा। लेकिन उससे पहले ग्लोबल ट्रेड शो के अंदर यूएई के अंदर जो है, सॉरी भारत में बहुत ज़्यादा इनको प्रायोरिटी दी जाती है यूएई के प्रेसिडेंट को, बहुत अच्छे रिलेशन है भारत और यूएई के। तो तीन किलोमीटर का रोड शो किया गया। इससे पहले तिमोर लेस्टी के जो प्रेसिडेंट है जोस रेमोज होर्टा, ये भारत में आए और मोजाम्बिक के प्रेसिडेंट जो है फिलिपी न्यूजी, ये गांधीनगर के अंदर आए वाइब्रेंट गुजरात समिट के अंदर पार्टिसिपेट करने के लिए के लिए बातचीत की दोनों ने। बायलेटरल मीटिंग्स हुए। भारत ने एक तरीके से जो तिमोर लेस्टे है उनको अज्योर किया कि हम आपके यहाँ कैपेसिटी बिल्डिंग में, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट में, आईटी में, फिनटेक में, एनर्जी एंड हेल्थ केयर में, ट्रेडिशनल मेडिसिन और फार्मा में आपको सपोर्ट करेंगे। ये डिफरेंस है चाइना और इंडिया के अंदर। चाइना क्या करता है, चाइना बोलेगा कि हम आपको नेवल बेस बनाएंगे, मिलिट्री इक्विपमेंट करेंगे। हम एक तरीके से सॉफ्ट पॉलिसीज़ को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी में रखते हैं। इसके अलावा इन्होंने इनवाइट किया कि भाई तिमोर लेस्टी आप भी लिस्टे इंटरनेशनल सोलर अलायंस को ज्वाइन करिए और एक और अलायंस है coalition for disaster resilient infrastructure को, इन दोनों को ज्वाइन करिए। तिमोर लेस्टे ने भी कहा कि हम लोग स्ट्रांगली जो है भारत की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप को समर्थन करते हैं, वोट करते हैं। अब ये दो जो और दो कंट्री है इनके बारे में थोड़ा देखते हैं। पहला तो तिमोर लेस्टे जो है वो ज्योग्राफिकली आपको नज़र आएगा इस पर्टिकुलर बेल्ट के अंदर। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आ, ये साउथ ईस्ट एशियन कंट्री ही एक तरीके से आप कह सकते हैं इसको, तिमोर लेस्टे। और ये यहाँ पर तिमोर सी है, ऊपर बांदा सी है, इसके अलावा सावू सी करके यहाँ पर आता। तो ये एक ज्योग्राफिकल एरिया, ये ज़रूर ध्यान रखना आप। और अगर आप इक्वेटर की बात करते हैं सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर आपको देखने को मिलेगा जीरो डिग्री से नीचे। सेकंड आती है मोजाम्बिक। मोजाम्बिक बहुत क्लोज है मेडागास्कर के भी। अगर आप देखेंगे मोजाम्बिक चैनल जो है मेडागास्कर के थ्रू अपनी बाउंड्री शेयर करता है, कई कंट्री से बाउंड्री शेयर करता है मोजाम्बिक, जिसमें तंजानिया है, मलावी है, जाम्बिया है, जिम्बाब्वे है, साउथ अफ्रीका है और एस्टवानी है। ये कंट्रीज आती है जिनके साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। और एक और ये ज्योग्राफिकल प्लेस है वो है आ, लेक मलावी करके, इसका कुछ हिस्सा भी मोजाम्बिक के अंदर है। आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम मोजाम्बिक के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि अफ्रीकन कंट्रीज़ को लेकर कुछ सवाल हुए मिनरल्स को लेकर ज्योग्राफी के एक इम्पोर्टेंट पार्ट्स में, आइडेंटिफाई करिए क्या मोजाम्बिक के अंदर कोई स्पेसिफिक मिनरल काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है या मोजाम्बिक की इकोनॉमी में कोई ऐसा मिनरल्स है जो पूरी दुनिया में फेमस है, वो ज़रूर अगर आपको मिले तो ज़रूर कमेंट करिएगा उसके बारे में। इसके बाद हम जाएंगे अगले कुछ पेजेस पर जिसमें इम्पोर्टेंट है हमारे लिए एक एडिटोरियल। एडिटोरियल में एक ही आर्टिकल है जो हमें पढ़ना है, वो इकोनॉमिकल ग्रोथ एनालिसिस किया गया है कि ग्रोथ सेंस डिमांड करके जो टाइटल दिया गया है कि देश के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ, सेक्टरल एनालिसिस और डिमांड, इन सब की सिचुएशन क्या है, तो उसके बारे में बताया गया कि गवर्नमेंट की स्पेंडिंग जो है वो ग्रोथ को कैसे प्रोप अप कर रही है, ग्रोथ में क्या इम्पैक्ट क्रिएट कर रही है, उसके बारे में एक एनालिसिस है। पहला एक एडवांस एस्टिमेट हुआ नेशनल इनकम का, जो करंट फिस्कल ईयर चल रहा है 2023-24, जो 31 मार्च को समाप्त होगा, कि इंडियन इकोनॉमी में गवर्नमेंट स्पेंडिंग की सिचुएशन क्या है। इसके अलावा नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा जो एक प्रोजेक्शन किया गया कि देश की रियल जीडीपी ग्रोथ जो है वो मार्जिनली क्विक होगी 7.3% की पेस के साथ फ्रॉम 2022-23 जो 7.2% थी। इसके अलावा अगर आप सेक्टरल आउटपुट फिगर को स्क्रूटनी करते हैं या उसको एनालिसिस करते हैं जो ग्रोस वैल्यू एडेड बनाता है, जब भी जीएवी वर्ड यूज़ होता है ना, जीएवी क्या होता है बेसिकली इकोनॉमी का ही पार्ट है, या जब हम जीडीपी को सेक्टरल बेस पे एनालिसिस करते हैं ना कि इस पर्टिकुलर सेक्टर ने, इस पर्टिकुलर सेक्टर के भी सब सेक्टर्स ने किस तरह का परफॉर्मेंस किया, यानी सेक्टरल और सब सेक्टरल परफॉर्मेंस को ब्रॉडली एनालिसिस करने का एक मेथड है जीवीए। इसके अलावा डिमांड डेटा की अगर हम बात करते हैं जो रिफ्लेक्ट करता है कि देश के अंदर एक्सपेंडिचर नंबर कितना है, है ना, ये कहीं ना कहीं जो ड्यूरेबल ड्राइवर्स होते हैं इकोनॉमी के, खासकर जो कंजप्शन लेड ग्रोथ होते हैं, यानी वो सेक्टर जहां पर कंजप्शन का एक बड़ा रोल होता है उसका क्या इंपॉर्टेंस है। ओवरऑल जो जीवीए ग्रोथ जो शो कर रही है वो 6.9% है और ये प्रीसीडिंग फिस्कल जो 7% था उससे कम है, जिसमें agriculture, livestock, forestry, fishing sector या जो इम्पोर्टेंट है रूरल इकोनॉमी के लिए, ये लार्जेस्ट प्रोवाइडर है work and the second largest generator है इकोनॉमिक वैल्यू आउटपुट के सर्विस सर्विसेज कंपनी में। इसमें देखने को मिला कि भाई आउटपुट जो है वो 1.8% एक्सपेंड हो रहा है, लेकिन आ, ये एट ईयर में स्लोवेस्ट है 2022-23 में, जो पहले 4% की पेस थी। इन सेक्टर की ग्रोथ रेट जो है वो 1.8% है, यानी ये आधे से भी कम ग्रोथ है। हालांकि ग्रोथ को लेकर ऑप्टिमिस्टिक है, लेकिन अब दिक्कत आती है, पहला हमारा जो खरीफ का आउटपुट है वो कम है, दूसरा रबी शोविंग जो अभी सीज़न चल रहा है रबी क्रॉप्स का, जैसे गेहूं और ये वाला सरसों वाला जो सीज़न होता है, यहाँ पर भी एक तरीके से कम प्रोडक्शन की उम्मीद है। पैडी और पल्सेस जो है वो कम प्रोडक्शन की उम्मीद है। पैडी का तो खैर कई स्टेट में तो ये पूरे साल ही प्रोडक्शन होता है, लेकिन कुछ स्टेट में ये सीजनल होता है, मेजर खरीफ क्रॉप को इसमें काउंट करते हैं। इक्वली अगर हम बात करेंगे, सेकंड लार्जेस्ट कंपोनेंट है जो सर्विस इकोनॉमी में, जिसमें trade, hotel, transport, communication, broadcasting sector आता है, जो बड़ी संख्या में जॉब भी प्रोवाइड करता है। इसके अंदर अगर हम बात करें भाई, पिछले साल है ना 14% की ग्रोथ थी, ये 6.3% के आसपास है, यानी ये आधी से भी कम हुई है। इसके बाद ये बताया गया कि अगर आप एस्टिमेट को रिफ्लेक्ट करते, इसी ट्रेंड को एविडेंट करके मानते हैं, तो नवंबर 30 को जो सेकंड क्वार्टर के जीडीपी एस्टिमेट ऑब्जर्वेशन किए गए थे उसमें भी अंडरस्कोर किया गया कि जो आ, कहीं ना कहीं मोमेंटम में लॉस है पोस्ट पेंडेमिक में, वो कहीं ना कहीं सर्विसेज में रीबाउंड हो रहा है। अगर आप डिमांड साइड की बात करेंगे, प्राइवेट फाइनल कंजप्शन एक्सपेंडिचर जो लार्जेस्ट कंपोनेंट है जीडीपी का, जिसका आ, दो डिकेड तक अगर हम बात करें 60% प्रोजेक्शन किया गया था, वो स्लोवेस्ट है नॉन पेंडेमिक ईयर के बावजूद अगर हम बात करें ये स्लोवेस्ट है। और 4.4% का प्राइवेट कंजप्शन स्पेंडिंग ग्रोथ जो एस्टिमेट करी गई है ये भी अब तक का लोवेस्ट है। इसके अलावा हमने पेंडेमिक देखा, लॉकडाउन देखा और उसमें स्पेंडिंग को भी ऑब्जर्व किया कि ये 2020-21 में अगर हम बात करें 5% का कॉन्ट्रैक्शन हुआ, 2022-23 में साढ़े सात परसेंट की पेस हमने जनरेट करी, लेकिन अभी भी रूरल इकोनॉमी स्ट्रगल कर रही है। उसके इम्पैक्ट होता है कि मानसून में डिफरेंशियल्स है, वीकनेस रिजल्टेंट इंडिकेट कर रही है। और फार्म आउटपुट डिमांड की अगर हम बात करते हैं जिसमें रेंज ऑफ प्रोड्यूसर जो है वो आपको डिफरेंट देखने को मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप छोटी-छोटी चीज़ों को देखेंगे जैसे सोप्स और डिटर्जेंट पैकेज्ड है या टू व्हीलर्स हैं, ये अभी भी पेस को जनरेट करना बाकी है। ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन हो या गवर्नमेंट की जो कैपिटल स्पेंडिंग है, ये मेन ब्राइट स्पॉट होता है किसी भी मोमेंटम को ड्राइव करने में, लेकिन एनएसओ के अकॉर्डिंग ये अभी भी चैलेंजिंग है। जनरल इलेक्शन होने वाले हैं और पॉलिसी मेकर्स कई सारे चैलेंजेस को फेस करेंगे, किस तरह के चॉइस को फॉलो करेंगे, स्पेंडिंग किस तरह की होगी, ग्रोथ क्या ये कंटिन्यू प्रोपअप कर पाएंगे और क्या एक फिस्कल स्लिपेज का रिस्क ये लेंगे, ये सवाल होंगे। इसके अलावा अगर आप पर्स को थोड़ा टाइट करेंगे तो बहुत ज़्यादा फर्दर रिस्क की भी पॉसिबिलिटी होंगी, जिसमें आने वाले टाइम में एक मोमेंटम की जो कमी होती है कि हम जो ग्रोथ कर रहे हैं या हमारी इकोनॉमी की जो एक्टिविटी पॉजिटिव है वो मोमेंटम को हम कंटिन्यू कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्या ओवरऑल हमारी सेक्टरल ग्रोथ बैलेंस्ड है या नहीं है। तो जी, जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है वो एक तरीके से सेक्टरल एनालिसिस का एक बेहतरीन एग्जांपल है और उसकी अपनी एक सिग्निफिकेंट जो है वो है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, आ, हम जाएंगे सीधा टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में और इसके अंदर प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में डिस्कस किया गया। प्रोजेक्ट टाइगर क्या था कि हमें पहली बात तो टाइगर्स को सुरक्षित करना है, दूसरा इनके नंबर्स को बढ़ाना है और तीसरा इम्पोर्टेंट ये भी है कि भाई टाइगर रिजर्व बनाने हैं ताकि इनको हाईली प्रोटेक्ट किया जा सके, लोगों के बीच में और टाइगर्स के बीच में कोऑर्डिनेशन हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि टाइगर जो है वो एक तरीके से रूरल एरिया के अंदर जा रहे हैं, रूरल एरिया वाले लोग जो है टाइगर वाले एरिया में जा रहे हैं, लेकिन वो होता है क्योंकि एक तो इनके जो हैबिटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज होती है, नुकसान लोग करते हैं और उसका एक रीज़न ये भी कि पॉपुलेशन भी लगातार बढ़ रही है। इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि सरकार जो है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का वोलेशन कर रही है, फॉरेस्ट एक्ट, राइट एक्ट, उसमें कहीं ना कहीं चेंजेस करना। और इसके बाद अगर आप देखेंगे इसमें कि भाई जब टाइगर रिजर्व बनता है ना तो उसके राइट्स किसको होने चाहिए, ये एक बड़ा सवाल है। अगर आप इसको थोड़ा ब्रीफ में देखेंगे, 1973 में जब प्रोजेक्ट टाइगर हमने लॉन्च किया तो अराउंड nine thousand nine thousand one one five hundred जो है वो स्क्वायर किलोमीटर का एरिया था और आज ये 18 स्टेट के अंदर 54 टाइगर रिजर्व है जिसका एरिया बढ़कर 78,135 के आसपास हो गया है, जो कि क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट के अंडर माना जाता है। 26% एरिया जो है वो नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर भी आता है। ओरिजिनली टाइगर रिजर्व जो है वो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू क्रिएट किए जाने थे, जैसे साइंटिफिक और ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया के बेसिस पर टाइगर कंजर्वेशन प्लान जो है सिमिलरली रिक्वायर्ड करता है कि इंश्योर करे कि भाई आप एग्रीकल्चर लाइवलीहुड भी हो, डेवलपमेंट भी हो और लोगों के जो इंटरेस्ट है इस एरिया में, अगर फॉरेस्ट है और टाइगर टाइगर भी रह रहे तो इसमें ये भी इंश्योर करना है कि लोगों के इंटरेस्ट को कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होना चाहिए। इसके बाद प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि इंडिया का जो टाइगर रिजर्व है जिसमें नोटिफाई करना है वो बिना इन रिक्वायरमेंट के पूरा किए इनको नोटिफाई किया गया। और जब गवर्नमेंट इनको नोटिफाई करती है तो ये होना चाहिए था कि जो forest dwelling scheduled tribe community है इनके साथ कम्युनिकेशन होना चाहिए। यानी जब आप टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर रहे हैं तो भाई जिन कम्युनिटीज़ को इससे इम्पैक्ट होगा या जिन एरियाज़ में आप इसको नोटिफाई कर रहे हैं उस कम्युनिटी के साथ डेफिनेटली कम्युनिकेशन भी होना चाहिए। इसके बाद अब बात करेंगे कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ के बारे में। सबसे पहले वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे आ, क्या चल रहा है, तो दुनिया में तो बहुत सारी चीज़ें चल रही है, उसमें से एक है चाइना ने अपना एक सैटेलाइट लॉन्च किया है जिसकी इम्पैक्ट पड़ सकता है ताइवान पर। चाइना ने सक्सेसफुली सक्सेसफुली लॉन्च किया है कि भाई वॉयलेंट और little known aspect of cosmos को हम लोग अनवेल करेंगे। और ये इन्होंने जो लॉन्च किया उसके बाद जो सेल्फ रूल आइलैंड है ताइवान, जो अपने आप को इंडिपेंडेंट मानता है, लेकिन चाइना बोलता है कि भाई ये हमारा ही पार्ट है, तो उसको लेकर डेफिनेटली कंसर्न है। ताइवान के अंदर इलेक्शन का प्रोसेस भी है, तो वो सारी चीज़ें भी है। तो उसके बाद क्या इम्पैक्ट पड़ेगा वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। इसके बाद भारत और मालदीव के बीच में जो कंट्रोवर्सी चली रही है, उसी बीच हमने ये भी पढ़ा था कि मालदीव के जो प्रेसिडेंट है ये गए चाइना के अंदर, प्रो चाइना चाइनीज है ये, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इंडिया आउट कैंपेन, इस तरह कैंपेन को ये एक्टिवली इन्होंने एक तरीके से समर्थन किया है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर ये बात की जा रही है कि इन्होंने क्या कहा वहाँ पर जाकर, उन्होंने टूरिस्ट को इनवाइट किया कि आइए चाइना वाले मालदीव के अंदर आइए। और सोशल मीडिया यूज़र अगर हम बात करें, उन्होंने बाइकआउट मालदीव करके ट्रेंड चलाया। इस बीच वहाँ के प्रेसिडेंट गए चाइना में और उन्होंने कहा कि टूरिज़्म के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है मालदीव और हम लोग चाइनीज़ को इनवाइट करते हैं। इन्वेस्ट मालदीव फोरम जो है वहाँ पर हेल्ड हुई। चाइना के लिए अगर हम बात करें, चाइना के लिए ये एक गिफ्ट की तरह है, आ, हमारे लिए एक स्ट्रेटेजिकल चैलेंज भी है जिसके बारे में हमने बात की थी। चाइना, इन्होंने कहा कि एक नंबर वन मार्केट है हमारा और हम रिक्वेस्ट करते हैं चाइना वाले आइए यहाँ पर, आपको कोई वीज़ा वीज़ा नहीं देना पड़ेगा, टिकट के पैसे भी हम देंगे, इस तरह की हो सकता है। इसके अलावा जो कंट्रोवर्सी हुई उसके बारे में बात की गई है। हालांकि मालदीव की जो टूरिज्म इंडस्ट्री वो उसने कंडेम किया है कि जो स्टेटमेंट दिए जाते हैं वो कहीं ना कहीं इस तरह के नहीं होने चाहिए। अगर आप ख़राब से ख़राब रिलेशन भी देखेंगे भारत और पाकिस्तान के, तब भी इस तरह के मैसेज नहीं होते। मालदीव्स में इनके मिनिस्टर्स की जो स्टेटमेंट है, और ये भले ही कितने भी चाहे प्रो चाइनीज हो जाइए, इनको रिक्वायरमेंट पड़ेगी भारत की हर हालत में। जैसे अगर इनको पानी का संकट हुआ था तो भारत ने सबसे पहले पहुंचाया था। तो अगर आप फ्रेंडली रिलेशन नहीं रखेंगे तो आने वाले टाइम में जो ह्यूमैनिटेरियन एड्स होती है उस पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। स्ट्रेटजिक चैलेंज भारत के लिए डेफिनेटली सरदर्दी है, क्योंकि आ, अगर इस एरिया में चाइना अपना नेवल बेस बनाएगा, क्योंकि मालदीव्स को क्या लगता है चाइना इन्वेस्टमेंट नहीं करता, चाइना एक देश को उजाड़ता है बेसिकली। जैसे श्रीलंका की हालत ख़राब कर दी थी उसी तरीके से लोन लेंगे, लोन ना पे करने के बाद बोलेंगे कि आपकी ज़मीन हमें चाहिए, और जब ज़मीन लेंगे तो क्या वहाँ पर कोई एग्रीकल्चर नहीं करने वाले, वो नेवल बेस बनाएंगे, एयरफोर्स के बेस बनाएंगे, तो उस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद एक और एनालिसिस किया गया एनवायरनमेंट या क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को एनालिसिस करने के हिसाब से कि 2023 में जो 1.5 डिग्री सेल्सियस की हम टेम्परेचर के बारे में बात कर रहे हैं, रोकना है 2 डिग्री सेल्सियस तक रोकना है। 2023 तक ही हमने 1.5 डिग्री सेल्सियस का एक प्री इंडस्ट्री लेवल की एक तरीके से इंक्रीज देखने को मिली है, उसके बारे में बात की गई। यहाँ पर ये बताया गया कि 2023 जो है वो हॉटेस्ट है, वो रिकॉर्ड किया गया है इस अर्थ की सरफेस पर, और जो एक थ्रेशोल्ड है 1.5 डिग्री सेल्सियस का वो डेफिनेटली इसने क्रॉस कर दिया है। क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट क्या है, हीट वेव्स देखने को मिल रही पूरी दुनिया में, ड्राउट्स हो रहे हैं, वाइल्ड फायर्स हो रहे हैं, इसके अलावा फ्लड की सिचुएशन हम लोग पूरे दुनिया में देख रहे हैं अलग अलग एरियाज़ के अंदर, उसके बारे में बताया गया। और प्री इंडस्ट्रियल पीरियड से बहुत आगे हम जा रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि टेम्परेचर जो है वो 2023 में वो आ, हर दिन ही लगभग अगर हम बात करें उसने जो आ, रिकॉर्ड को ब्रेक किया है, और 1.5 डिग्री सेल्सियस 2024 में भी ये एस्टिमेट किया गया कि आने वाले टाइम में भी ये होगा। और जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था जिसमें कमिटमेंट था कि भाई दुनिया का टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ने से हम लोग हम लोग रोकेंगे, 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कंट्रोल करेंगे, वो सारे थ्रेशोल्ड क्रॉस कर रहा है। और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का बेंचमार्क है वो लगातार क्रॉस हो रहा है। और आज के टाइम पे अर्थ टेम्परेचर जो है वो ओवरशूट के पीरियड पर है। ये जो वर्ड यूज़ किया गया ओवरशूट, इसका मतलब होता है कि एक कैपेसिटी जो होती है यूज़ करने की उसको ओवर कर रहा है, यानी ओवर यूटिलाइज हो रहा है, उसके बारे में बात की जा रही है। टेम्परेचर जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा लगातार बढ़ रहा है, ये कहीं ना कहीं एक सीरियस कंसर्न है पूरी दुनिया के लिए। इसके अलावा कुछ छोटी छोटी न्यूज़ है, जैसे शी जिनपिंग ने कहा कि भाई हम चाइना के अंदर करप्शन को क्रैक डाउन करेंगे। सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें चलती रहती हैं।
इसके बाद इकोनॉमी के पेज पे अगर हम बात करें तो भारत ने कहा कि टेक्सटाइल एक्सपोर्ट के लिए हमें नए मार्केट्स पर भी काम करना पड़ेगा। देखो हमारा टेक्सटाइल सेक्टर दो चीज़ें स्ट्रगल कर रहा है। पहला तो अभी जो हाउती रेबल जो अटैक कर रहे हैं ना, इसके बाद हमें हमारी जो कमर्शियल शिप है उसको अल्टरनेट रूट लेना पड़ेगा, जिसकी वजह से शिप्स का जो प्रीम इंश्योरेंस प्रीमियम है वो बढ़ रहा है। दूसरा अगर हम बात करें इसकी वजह से एक और प्रॉब्लम आ रही है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर रहा है तो लंबा टाइम लगता है इसको डिलीवरी होने में। इसके बाद यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि भारत जो है यूरोप और यूएस के बाद अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जिन कंट्री से हो रहा है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड अरब अमीरात से, उनके साथ अपने टेक्सटाइल एक्सपोर्ट को बढ़ाने के बारे में कंटिन्यू काम करेगा। और इसके अलावा क्योंकि इन कंट्रीज़ के अंदर लैक ऑफ डिमांड देखी जा रही है, एक टेक्सटाइल के अंदर अनकंट्रोल्ड इंपोर्ट इन एरिया के अंदर देखा जा रहा है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर जो अगर हम बात करें इंपोर्ट्स के मामले में डेफिनेटली उसमें इंश्योर करना और टेक्सटाइल मटेरियल की क्वालिटी को अज्योर करते हुए हम लोग आने वाले टाइम में इंपोर्ट सॉरी एक्सपोर्ट को बढ़ाएंगे इन कंट्रीज़ के अंदर। जैसे अगर हम बात करते हैं कुछ टारगेट सेट किए गए, जैसे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यूके के साथ हो या यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ हो, और हंड्रेड बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट का हमारा टारगेट है 2030 तक। इस कॉन्टेक्स्ट में दो स्कीम के बारे में डिस्कस किया गया, पीएम मित्र स्कीम है और प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव जो इस सेक्टर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कोई स्पेसिफिक ऐसी न्यूज़ आपको नज़र नहीं आएगी जो एग्ज़ाम से ओरिएंटेड है। लास्ट जो पेज है उसमें केवल इतना डिस्कस किया गया है कि भले ही रेड सी में हाउती लगातार अटैक कर रहे हैं, लेकिन ऑयल टैंकर अभी भी उसी रूट से जाते हैं। रीज़न क्या है, देखो ऑयल आपको यहाँ से ही इंपोर्ट करना है और हाउती रेबल भी बहुत समझदार है, बहुत दिमाग का इस्तेमाल कर रहे हैं। वो नॉन ऑयल टैंकर्स पर ही, नॉन ऑयल शिप्स पर ही अटैक कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है अगर ऑयल शिप्स पर अटैक हुआ, ठीक है, दुनिया की इकोनॉमी पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, लेकिन ये भी डूब जाएंगे क्योंकि ये भी काफ़ी हद तक इकोनॉमी ऑयल बेस्ड इकोनॉमी पर डिपेंड करते हैं। यानी ऑयल टैंकर्स अभी भी इस रूट पर कंटिन्यू है, हाउती अटैक कंटिन्यू हो रहे हैं, शिपिंग कॉस्ट बढ़ेगी, प्रीमियम बढ़ेगा और आने वाले टाइम में हम उम्मीद कर रहे थे कि तेल की कीमत थोड़ी कम हो जाएगी, उस तरह की कीमत कम होने की पॉसिबिलिटी कमी है और ये और बढ़ सकता है, कम होने के चांसेस थोड़े से कम है, राइट। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।